यूपी में इस समय इन्वेस्टमेंट की बहुत चर्चा हो रही है, जहां मुख्यमंत्री yogi adityanath ने मुंबई में तमाम उद्योगपतियों से मुलाकात की, तो वहीं फिल्मी हस्तियों से भी यूपी में फिल्म उद्योग की संभावनाओं पर तमाम फिल्म एक्टर और डायरेक्टरों से मुलाकात की। लेकिन अब इस मुद्दे पर विपक्ष ने योगी सरकार को घेर लिया है। इस मुद्दे को लेकर सबसे पहले सपा अध्यक्ष akhilesh yadav सरकार पर बिफर पड़े। अखिलेश ने ट्वीट करते हुए लिखा कि फ़िल्म मनोरंजन का साधन है, लेकिन भाजपा सरकार ने इसे सियासी विचारधारा का हथकंडा बना लिया है। सिनेमा के विषय को ही नहीं, सिनेमा जगत को भी भाजपा की डर और अविश्वास फैलाने वाली नफरत की तलवार से दो फाड़ किया जा रहा है। सार्थक सिनेमा उम्मीद और बदलाव लाता रहा है, पर भाजपा ये नहीं चाहती। इसी के साथ akhilesh yadav ने आगे लिखा है कि मुंबई में रोड शो करने से पहले भाजपा सरकार उत्तर प्रदेश में बंद हो रहे उद्योगों व कारोबार की दुर्दशा जाने। बड़े पूंजीपतियों को बढ़ावा देना तथा मध्यम एवं लघु उद्योग व छोटे व्यापारियों को खत्म करना भाजपा की घातक नीति है, जिसके कारण लोगों का काम चौपट हुआ है व बेरोजगारी बेतहाशा बढ़ी है। इतना ही नहीं, akhilesh yadav ने हाल ही में तमाम शहरों में पड़े जीएसटी के छापों की याद दिलाते हुए यहां तक कह डाला कि उत्तर प्रदेश के व्यापारियों पर अभी हाल ही में जीएसटी के जो ताबड़तोड़ छापे पड़े थे, कहीं वो मुंबई में बड़े पूंजीपतियों के लिए रोड शो करने से पहले उत्तर प्रदेश के छोटे कारोबारियों को धीरे धीरे खत्म करने और बड़े पूंजीपतियों के लिए रास्ता बनाने का रोड मैप तो नहीं था। बता दें कि yogi adityanath चार व पांच जनवरी को मुंबई दौरे पर रहे और उद्योग को लेकर तमाम मुद्दों पर बैठक की थी। इस बैठक से सरकार का दावा है कि यूपी में पांच लाख करोड़ का निवेश आएगा। अभी आगे आने वाले समय में देखना होगा कि सियासत की इस जंग में यूपी की जनता को क्या मिलता है। ब्यूरो रिपोर्ट, UP Tak.